गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? स्टूडेंट, आज मैं आपको एक नया चैप्टर स्टार्ट कराने जा रही हूँ। इवन ये नया पेपर ही है आपका, एमए सेकंड सेम में आपका फोर्थ पेपर है Socialdemography. देखिए, समाजशास्त्र की भिन्न शाखाओं से आप एमए में, जैसे आपने सोशल साइकोलॉजी पढ़ा था, सामाजिक मनोविज्ञान, इस बार आप सामाजिक जनांकिकी, इसी तरीके से औद्योगिक समाजशास्त्र, नगरीय समाजशास्त्र, ग्रामीण समाजशास्त्र, ये सब क्या है? ये समाजशास्त्र की भिन्न भिन्न शाखाएं हैं। समाजशास्त्र एक पेड़ के समान है जिसकी विभिन्न ब्रांचेस होती है। ब्रांचेस मतलब शाखाएं। उस शाखाओं में यदि आप देखें, आप औद्योगिक समाजशास्त्र, महिलाओं का समाजशास्त्र, अपराध शास्त्र, इसी तरीके से सामाजिक जनांकिकी, नगरीय समाजशास्त्र, ग्रामीण समाजशास्त्र, उनका आप अध्ययन करेंगे। इस वाले पेपर में आप सभी सामाजिक जनांकिकी यानी Socialdemography के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, अगर हम जनसंख्या की बात करें, जनसंख्या का सामाजिक स्तर से समाजशास्त्र से जो अध्ययन कहलाता है वो जनांकिकी कहलाता है। इस वाले पेपर में हम सभी जनसंख्यात्मक उन्हीं सभी पक्षों पर चर्चा करेंगे जिनके बारे में आपको एग्जाम में विस्तार से बताना है। देखिए, अगर हम सामाजिक जनांकिकी या Socialdemography की बात करें स्टूडेंट, तो जनांकिकी समाजशास्त्र की एक शाखा मानी जाती है। इसका कारण यह है कि जनांकिकी जनसंख्या के वितरण, पक्ष, उसकी संस्कृति और सामाजिक संरचना को ध्यान में रखकर करती है। देखिए, ध्यान से समझिए, समाज जनांकिकी, मैंने कहा ना अभी समाजशास्त्र है उसकी बहुत सारी ब्रांचेस हैं। जैसे मैंने अभी अभी आपको industrial sociology, urban sociology, rural sociology इस तरीके से बताए। तो सामाजिक जनांकिकी समाजशास्त्र की एक शाखा है जिसमें जनसंख्या, उसकी बारे में जनसंख्या की संरचना मतलब जन्म दर, मृत्यु दर, जनसंख्या घनत्व, पुरुष जनसंख्या, महिला जनसंख्या, साक्षरता, लिंगानुपात, पूरी संरचना को ध्यान में रखकर उसका अध्ययन किया जाता है। तो उसे हम जनसंख्या को कहीं ना कहीं उसकी सामाजिक संरचना को इसके अंतर्गत पढ़ेंगे। अगर हम देखें जनसंख्या किसे कहते हैं, अगर बच्चों मैं सबसे पहले तुम्हें बताती हूँ, भारत में जो जनसंख्या, जनसंख्या मतलब किसी समय विशेष में एक क्षेत्र में रहने वाले लोगों की जनसंख्या, जनगणना सेंसस बोलते हैं उसको, आपने देखा होगा। सबसे पहले अगर हम देखें 1872 में सबसे पहले भारत में जनगणना शुरू हुई। उसके बाद 1881 के बाद हर 10 वर्ष के उपरांत जनगणना की जाने लगी। जैसे अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ इक्यानवे के बाद 1901, 1901 के बाद 1911, 1911 के बाद 1921, इसी तरीके से हर दस वर्ष के उपरांत भारत में जनगणना की जाती है। मतलब जो जनसंख्या का आधार वर्ष है वो 10 वर्ष के उपरांत रखा जाता है। जैसे 1911 है, 1911 के बाद 1921, 21 के बाद 1931। उन्हीं आंकड़ों को हम रेफरेंसेस मानते हुए जहां कहीं अध्ययन करना होता है किसी ग्रामीण एरिया का, नगरीय एरिया का, उसका अध्ययन करते हैं। तो जननांकिकी किसी समय विशेष में जनसंख्या के आकार, यहाँ देखिए मैंने इसको मेंशन किया हुआ है, आप अगर देखेंगे जनसंख्या के आकार, गठन और वितरण तथा समय-समय पर उनमें होने वाले परिवर्तनों में रुचि रखती है। यहाँ देखिए आप, जननांकिकी किसी समय विशेष में जनसंख्या के आकार, गठन, वितरण और उसमें होने वाले परिवर्तनों में रुचि रखती है। देखिए यदि हम जननांकिकी की बात करें तो जननांकिकी का सर्वप्रथम प्रयोग 1855 में गुइलार्ड ने किया था। गुडलार्ड ने अपनी एक किताब लिखी थी the elements district women on demography compare, यहाँ मैंने इसको नाम दिया हुआ है, सॉरी ये गलत हो गया यहाँ पे। तो इसमें गुइलार्ड ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 1855 में जननांकिकी यानी डेमोग्राफी शब्द की रचना की थी। लेकिन यदि हम विधिवत रूप से जननांकिकी की बात करें तो उसका शुरू करने का श्रेय जॉन ग्रांट को दिया जाता है। आपने अठारह सौ बासठ से जननांकिकी अध्ययन का शुभारंभ किया था। जो जॉन ग्रांट थे, गुइलार्ड ने तो जननांकिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था अपनी किताब में। लेकिन यदि हम जननांकिकी के को अध्ययन की एक शाखा के रूप में देखें कि किस तरीके से अध्ययन के रूप में प्रयुक्त किया गया, तो सबसे पहले जॉन ग्रांट ने जननांकिकी को अध्ययन के रूप में प्रयोग किया था। किंतु माल्थस ऐसे हैं जिनको जनसंख्या का पिता कहा जाता है। मैं तुम्हें अगर माल्थस की बात करूं, माल्थस एक पादरी थे, फादर थे। उन्होंने कहीं ना कहीं जनसंख्या के क्षेत्र में बहुत योगदान दिया है, क्योंकि उन्होंने जनसंख्या का सिद्धांत भी दिया था, जो मैं आगे आने वाले चैप्टर में आपको विस्तार से पढ़ाऊंगी। माल्थस का जनसंख्या का सिद्धांत, जैसे जनसंख्या में जन अनुगणितीय वृद्धि और खाद्य प्रजातियों में ज्यामितीय वृद्धि, इस तरीके से उन्होंने उसको विस्तार से बताया था। तो वो जब मैं सिद्धांत पढ़ाऊंगी आपको तो उससे उनके अनुकूलतम जनसंख्या सिद्धांत और माल्थस के बारे में बताऊंगी। तो आपको फादर ऑफ sociology बोला जाता है, किसको? माल्थस को।
स्टूडेंट, अब हम यहाँ आप देख सकते हैं सामाजिक जननांकिकी की कुछ परिभाषाएं हैं, उनको पढ़ेंगे, क्योंकि कहीं भी जब भी क्वेश्चन स्टार्ट होता है एग्जाम में वहां सामाजिक जननांकिकी की परिभाषा जरूर पूछी जाती है। जो फर्स्ट डेफिनेशन है वो बर्कले के अनुसार है। आपने कहा है कि जननांकिकी में हम जनसंख्या के आकार, उसकी संरचना, घनत्व, वितरण और समयानुसार परिवर्तन एवं उनके कारणों का अध्ययन करते हैं। देखिए उन्होंने बहुत स्पष्ट, जैसे मैंने आपको बताया था ना, जन्म दर, मृत्यु दर, लिंगानुपात, जनसंख्या घनत्व, ये सब जनसंख्या की संरचना का निर्धारण करते हैं। तो बर्कले कहते हैं कि जननांकिकी में हम जनसंख्या के आकार, मतलब जनसंख्या का पूरा आकार, उसकी संरचना, उसका स्ट्रक्चर, घनत्व यानी डेंसिटी और समयानुसार परिवर्तन के समय के अनुसार जनसंख्या में क्या-क्या परिवर्तन होते हैं उनका अध्ययन करते हैं। इसी तरीके से हाउजर एवं डंकन के अनुसार जननांकिकी जनसंख्या के आकार, भौगोलिक वितरण, गठन, वह उसमें परिवर्तन और इन परिवर्तनों के भाग में जो कि जन्म दर, मृत्यु दर, प्रादेशिक गमन एवं सामाजिक गतिशीलता के रूप में जाने जाते हैं, उनका अध्ययन करते हैं। तो हाउजर और डंकन के अनुसार जनसंख्या जननांकिकी में वही वाली बात, कहीं ना कहीं आप सारी डेफिनेशन में सामाजिक जननांकिकी के कहीं ना कहीं जनसंख्या के आकार, जनसंख्या की संरचना, उसके गठन, इनसे संबंधित है। इसी तरीके से हाउजर डंकन ने भी कहीं ना कहीं कहा है कि जनसंख्या के आकार, आकार, उसका भौगोलिक वितरण की क्षेत्र के अनुसार, जैसे अगर हम देखें, ध्यान से समझिए, मैदानी इलाकों में जनसंख्या का घनत्व बहुत ज्यादा होता है। यदि हम पर्वतीय क्षेत्रों में देखें तो जनसंख्या का घनत्व कम पाया जाता है। तो उन्होंने बोला है जननांकिकी जनसंख्या के आकार, भौगोलिक वितरण, गठन व उनमें परिवर्तन और उनके परिवर्तन के भाग में जो कि जन्म दर, मृत्यु दर, प्रादेशिक गमन यानी पलायन एवं सामाजिक गतिशीलता के रूप में जाने जाते हैं का अध्ययन करते हैं। इसी तरीके से डीजे बूस के अनुसार जननांकिकी में हम जनसंख्या के आकार, उसके घटक, उसके क्षेत्रीय वितरण, उसकी जन्म दर, मृत्यु दर, विवाह, गतिशील प्रवास संबंधी गणितीय जानकारी का अध्ययन करते हैं। मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ कि सभी समाजशास्त्रियों ने या जनसंख्या शास्त्री जो जिन्होंने जनसंख्या का सामाजिक जननांकिकी का अध्ययन किया है, कहीं ना कहीं आप जनसंख्या के आकार की बात करते हैं, जनसंख्या के गठन की बात करते हैं, जन्म दर मृत्यु दर की बात करते हैं और अगर हम देखें इन सब परिभाषाएं जो कि बर्कले ने दी, हाउजर और डंकन ने दी, डीजे बूथ ने दी, उन सभी की परिभाषाओं का निचोड़ यह निकलता है कि जननांकिकी वह विज्ञान है जो जनसंख्या के आकार, गठन, भौगोलिक वितरण, जन्म दर, मृत्यु दर, जनसंख्या घनत्व, देशांतर गमन यानी पलायन और उनसे होने वाले परिवर्तनों का सांख्यिकी और गणितीय अध्ययन है। क्योंकि इसको सांख्यिकी व गणितीय अध्ययन क्यों कहा गया बच्चों, ध्यान से समझिए। जो ये जनसंख्या है, जनसंख्या में इनका आंकड़ों में प्रदर्शित किया जाएगा, किया जाता है। जैसे 1900 के अब तक हमारा जो जनसंख्या का आधार वर्ष हम मान के चलते हैं वो बच्चों मान के चलते हैं 2011 की जनगणना के अनुसार, क्योंकि 2011 के बाद 2021 में जनगणना होनी थी लेकिन वो अभी तक नहीं हो पाई। तो जो जनसंख्या का आधार वर्ष है वो 2011 के आंकड़ों को माना जाता है। हमें यदि कहीं भी जन जनगणना के आंकड़े देने हैं तो बच्चों हम किसे देंगे, 2011 के आंकड़ों को। तो 2011 के आंकड़ों के अनुसार भारत की जनसंख्या एक अरब इक्कीस करोड़, जबकि हालांकि आज के टाइम में तो बहुत बढ़ गई है। लिंगानुपात देखें, जनसंख्या घनत्व देखें, इनकी संरचना, आकार, भौगोलिक वितरण और उनमें होने वाले परिवर्तनों के आधार पर जननांकिकी को परिभाषित किया गया है। आगे चलते हैं बच्चों। स्टूडेंट, यहाँ हम उन फैक्टर्स की बात करते हैं कि सामाजिक जननांकिकी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है। तो सामाजिक जननांकिकी में जनसंख्या परिवर्तन के सामाजिक कारणों और परिणामों का अध्ययन किया जाता है। देखिए, जनसंख्या परिवर्तन के सामाजिक कारण, वो सोशल फैक्टर्स और जो उसके परिणाम हैं, इसके परिणाम क्या सामने आते हैं। जैसे अगर हम देखते हैं दिल्ली, चंडीगढ़, इनमें डेंसिटी, डेंसिटी मतलब जनसंख्या घनत्व बहुत ज्यादा है। जहां अगर हम उत्तराखंड की बात करें और खास तौर पे उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़ की बात करें तो वहां एक किलोमीटर के दायरे में मात्र 40 से 50 व्यक्ति निवास करते हैं। वहीं हम यदि दिल्ली और चंडीगढ़ की बात करें तो वहां एक किलोमीटर के दायरे में 10 से बारह हजार व्यक्ति निवास करते हैं। तो ऐसे में क्या होता है, जब ऐसी चीजें होगी, डेंसिटी ज्यादा है, लोग ज्यादा बसते हैं, तो क्राइम होने की संभावना भी ज्यादा रहती है। तो कहीं ना कहीं सामाजिक जननांकिकी में जनसंख्या के सामाजिक कारणों और परिणामों का अध्ययन किया जाता है। जनसंख्या तथा सामाजिक गतिशीलता का भी इसी के अंतर्गत कि किस प्रकार जनसंख्या और सोशल मोबिलिटी, सामाजिक गतिशीलता, साथ ही साथ जन्म दर, मृत्यु, आयु, विवाह, यहाँ मैंने मेंशन किया है, आप देख सकते हैं, विवाह, जनघनत्व, यौन संबंध, परिवार संस्था, सामाजिक संरचना, तलाक, पुनर्विवाह, वैध एवं अवैध संतान, जन्म, प्रवास, स्त्री पुरुष अनुपात, इन सभी के बारे में सामाजिक जननांकिकी के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। सामाजिक जनांकिकी में बच्चों व्यक्तिगत व्यवहारों के स्थान पर सामाजिक व्यवहारों का, यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, व्यक्तिगत व्यवहारों के स्थान पर सामाजिक व्यवहारों को महत्व दिया जाता है। वहां ये देखते हैं, यहाँ ये नहीं देखा जाता है कि व्यक्ति कैसा व्यवहार किया करता है, वो कहीं ना कहीं सामाजिक व्यवहारों को महत्व दिया जाता है। जनसंख्या नियंत्रण के बारे में सरकार ही नीति नहीं बनाती, वरन इसके पीछे सामाजिक विचारधारा भी पाई जाती है। यही कारण है कि जनसंख्या के बारे में जितने भी सिद्धांत हैं उसमें सामाजिक सिद्धांत यानी सोशल फैक्टर्स भी पाए जाते हैं। देखिए इसको मैं बताती हूँ बहुत सरल साधारण भाषा में। अगर हम कहने लगे कि जो गंगा का मैदानी क्षेत्र है इसमें जनसंख्या बहुत ज्यादा है, ठीक है, और हम कहने लगे यहाँ गर्म जलवायु है इसलिए उसका फर्क पड़ता है, तो सिर्फ हम जैविकीय कारकों को जनसंख्या के लिए उत्पत्ति रिस्पॉन्सिबल नहीं मानते, हम सामाजिक फैक्टर्स, सामाजिक कारकों को भी मानते हैं। इसलिए सामाजिक सिद्धांत भी जैविकीय सिद्धांत के साथ साथ सामाजिक सिद्धांत भी पाए जाते हैं। और यदि हमें जनसंख्या के बारे में सामाजिक मान्यताओं, मूल्यों, संस्थाओं और मनोवृत्तियों का ध्यान नहीं रखेंगे तो हम जनसंख्या का अनुमान सही से नहीं लगा पाएंगे। हम अगर देखो अभी आगे आने वाले चैप्टर्स में मैं तुम्हें 2011 की जनगणना के अनुसार बहुत सारी चीजें पढ़ाऊंगी, जैसे जन्म दर भी हो गया, मृत्यु दर, आयु। लेकिन यदि मैं देखूं, खुद मैंने भी ऑब्जर्व किया है, जो जन्म दर मृत्यु दर है, बहुत से लोग तो जन्म प्रमाण पत्र ही नहीं बनवाते, मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं बनवाते। हालांकि अब ट्रेंड बहुत बदल गया है, अब लोग जैसे सुख सुविधाएं लेने के लिए, जैसे पेंशन, विभिन्न पेंशन स्कीम चल रही है, मुफ्त की राशन योजनाएं हैं, उसमें कहीं ना कहीं इनकी जरूरत पड़ती है। तो लोग अब तो खैर काफी जागरूक हो गए हैं। पहले के जमाने में कोई जन्म दर, मृत्यु, ओ, जन, जन्म प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं बनवाते थे। आजकल तो काफी ट्रेंड में आ गए हैं। तो ये इसके अंतर्गत हम पूरी जनसंख्या, उनका सही अनुमान कैसे लगा सकते हैं, उसका अध्ययन भी किया जाता है। स्टूडेंट, मैंने अभी-अभी आपको बताया कि जनसंख्या वृद्धि को प्रभावित करने के लिए सिर्फ जैविकीय बायोलॉजिकल फैक्टर इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि सोशल फैक्टर भी इंपॉर्टेंट है। जैसे, जैसे स्त्री शिक्षा का प्रभाव कि वे देर से विवाह करती हैं। जैसे आजकल पहले देखते थे, पहले चाइल्ड मैरिज यानी बाल विवाह अस्तित्व में थे, बाल विवाह थे तो उसी तरीके के समाज में क्या थी, उसी तरह समाज में कहीं ना कहीं परेशानियां थी। जैसे मृत्यु दर अगर हम देखें और प्रजनन दर अधिक हुआ करती थी, क्योंकि लोग जल्दी उम्र में शादी कर लेते थे और बच्चों की संख्या अधिक होती थी। लेकिन आजकल जैसे स्त्री शिक्षित जब होने लगी है तो कहीं ना कहीं शिक्षा के लिए, अपने पैरों पे खड़े होने के लिए अपने आप को स्वतंत्र बनाने के लिए उन्होंने नौकरी करना शुरू कर दिया। तो कहीं ना कहीं उनमें जो लेट मैरिज का रिवाज है, देर से विवाह, उनमें ये ट्रेंड बढ़ा है। साथ ही साथ वे संतानोत्पत्ति में भी अंतर रखती हैं। जब महिलाएं कार्यशील होती हैं और जितनी भी महिलाएं इस कार्यशील हैं, कहीं ना कहीं संतान जब होती है तो वो उनमें भी अंतर रखती है, जिससे वो पालन पोषण ठीक से कर सके। परिवार नियोजन पर अमल करती है। आज जितने भी एजुकेटेड फैमिली हैं वो सब क्या करते हैं, परिवार नियोजन पर ध्यान देते हैं। भारत जैसे देश में पुत्र जन्म का सामाजिक महत्व है। बिल्कुल भारत में तो ऐसा माना जाता है कि जो पितृसत्तात्मक पितृवंशीय परिवार होते हैं उसमें एक पितृ बेटा ही अपने परिवार को, वंश को आगे बढ़ाता है। इससे जन्म दर और परिवार नियोजन प्रभावित होता है। इसकी चाहत यानी पुत्र प्राप्ति की चाहत से जन्म दर और नियोजन प्लानिंग भी जो होती है इफेक्ट होती है। मतलब ऐसा कहा जाता है जो जनसंख्या है या सामाजिक जनांकिकी वो किससे संबंधित है। देखिए यहाँ मैंने उसको भी डिफाइन किया है। जनसंख्या का अस्तित्व केवल जन्म दर और मृत्यु दर पर आधारित नहीं है, वरन उसके लिए समाजीकरण, शिक्षा, व्यवसाय तथा सामाजिक एकता की भी आवश्यकता होती है। जनसंख्या सामाजिक व्यक्तियों का समूह होती है, जबकि समाज जनसंख्या से ही बनता है। स्टूडेंट अगर हम देखें जनसंख्या वृद्धि जन्म और मृत्यु दर पर निर्भर रहती है। जो जनसंख्या वृद्धि होती है कि कहीं ना कहीं जब जन्म दर अधिक हो मृत्यु दर कम रहता है, कहीं ना कहीं जन्म दर का संबंध सहवास से होता है। प्रत्येक समाज में जनसंख्या जैविक आधार पर जितनी बढ़ती है उतनी कभी नहीं बढ़ती है, क्योंकि कुछ सामाजिक मान्यताएं इस सीमा तक जनसंख्या को बढ़ने नहीं देते। दे, आप अगर देख सकते हैं जो मैं भारत की परंपरागत या पितृसत्तात्मक बात कर रही हूँ, वो एक फैक्टर से हो सकता है जिनमें जनसंख्या बढ़ती है, उसमें कहीं ना कहीं ये सब फैक्टर्स प्रभावित करते हैं। इसी तरीके से अगर आप देखें मृत्यु दर भी सामाजिक कारणों से प्रभावित होती है। राष्ट्रीय आय तथा प्रति व्यक्ति आय के बढ़ने से देश में वैज्ञानिक उन्नति, न्यायोचित वितरण और मृत्यु दर कम होती है। साथ ही ये बात भी सत्य है कि सब बातें मनोवृत्ति आचरण पर निर्भर करती है। कहने का मतलब जो हमारी जनसंख्या है बच्चों, कहीं ना कहीं जनसंख्या कम होगी तो हमारी राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय में बढ़ोतरी होगी। आप आगामी जब चैप्टर्स में मैं आपको जनसंख्या के सिद्धांत पढ़ाऊंगी तो आप बहुत अच्छे से समझ जाएंगे कि मैं आपको कहना क्या चाह रही हूँ। कहीं ना कहीं जब ज्यादा जनसंख्या होती है, खाने के लिए खाद्य पदार्थ कम पड़ जाते हैं, महंगाई बढ़ जाती है, चीजें हमारी पहुंच से बाहर हो जाती हैं। लेकिन यदि जनसंख्या कम होती है तो खाद्य पदार्थ भी हमें मिल जाते हैं, सस्ते भी मिलते हैं और हमारी पहुंच भी उनसे सुलभ हो जाती है। तो ये है बच्चों सामाजिक जनांकिकी। आगे आने वाले चैप्टर्स में मैं आपको सामाजिक जनांकिकी के विषय और क्षेत्र इसके बारे में विस्तार से पढ़ाऊंगी। तो सामाजिक जनांकिकी जो है समाजशास्त्र की एक शाखा है जिसमें समाजशास्त्र के विषय में विस्तार से बताया गया है।